दोस्तों, किसी भी बिजनेस की ग्रोथ में अकाउंटिंग एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, क्योंकि अकाउंटिंग की मदद से हम ये पता लगा सकते हैं कि हमें बिजनेस में लॉस हो रहा है या प्रॉफिट हो रहा है, या फिर हमारे बिजनेस की एक्चुअल ग्रोथ कैसी है। तो आज की इस वीडियो में आप सभी को बताने वाला हूँ Swipe के बारे में। Swipe एक simple invoicing, billing and GST app है, जिसे आप अपने पीसी या लैपटॉप में और मोबाइल में यूज़ कर सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट। Swipe ना सिर्फ आपकी अकाउंटिंग एंड जीएसटी में हेल्प करता है, बल्कि ये आपकी सेल को बढ़ाने में भी आपकी मदद करता है। Swipe की मदद से आप मात्र 10 सेकंड में इनवॉइस, purchase order और कोटेशन बना सकते हैं और उसे अपने कस्टमर के साथ WhatsApp, ईमेल या लिंक के जरिए शेयर कर सकते हैं और उनसे इंस्टेंट पेमेंट भी कलेक्ट कर सकते हैं UPI, credit card, debit card के जरिए। Swipe की मदद से आप अपनी पेंडिंग पेमेंट को भी ट्रैक कर सकते हैं और कस्टमर को रिमाइंडर भी सेंड कर सकते हैं। इसके अलावा आपके बिजनेस में जो भी खर्चे होते हैं उनका भी हिसाब किताब आप इस ऐप में रख सकते हैं। जो भी आप परचेजिंग करते हैं उसका भी आप हिसाब किताब इस ऐप में रख सकते हैं। इसके अलावा आप इस ऐप के जरिए अपनी Inventory भी मैनेज कर सकते हैं, जो कि एक बहुत ही बड़ा टास्क होता है किसी भी कंपनी के लिए। यहाँ पर आपको रेडीमेड सभी आइटम का स्टॉक मिल जाता है, इसके लिए आपको अलग से कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। Swipe की मदद से आप अपने कस्टमर को स्पेशल ऑफर, डिस्काउंट और प्रोडक्ट अपडेट के नोटिफिकेशन भेज सकते हैं। इसके अलावा इस ऐप के जरिए आप अपना online store भी क्रिएट कर सकते हैं और अपने कस्टमर से ऑनलाइन ऑर्डर भी ले सकते हैं और ऑनलाइन पेमेंट भी कलेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा बहुत सारे फीचर आपको इस ऐप में देखने को मिल जाएंगे, जिसे अभी हम थोड़ी देर में डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों, अगर आप एक डिस्ट्रीब्यूटर हैं, होलसेलर हैं, रिटेलर हैं, रीसेलर हैं, ट्रेडर हैं, एंटरप्राइज हैं, मैन्युफैक्चरर हैं, स्टार्टअप हैं, फ्रीलांसर हैं, या आपका कोई किराना स्टोर है या जनरल स्टोर है या फिर हार्डवेयर या इलेक्ट्रॉनिक स्टोर है, तो आज का ये वीडियो आप पूरा देखते रहना, क्योंकि ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है, क्योंकि फ्री में आपको बहुत कुछ मिलने वाला है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा। दोस्तों, Swipe ऐप का लिंक आपको मिल जाएगा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में, आप उस लिंक पर क्लिक करके Swipe ऐप को इजीली इंस्टॉल कर सकते हैं। बाकी अभी मैं आपको दिखाने वाला हूं कि किस तरह आप Swipe ऐप को अपने पीसी या लैपटॉप में यूज़ कर सकते हैं। इस ऐप का यूज़ करने के लिए आपको अपने ब्राउज़र में get swipe dot in type करना है। इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का पेज आ जाएगा। आप यहाँ से फ्री में साइन अप कर सकते हैं। बाकी हमारे पास एक डेमो अकाउंट है, तो हम यहाँ लॉगिन पर क्लिक करके इस ऐप में लॉगिन हो जाएंगे। लॉगिन होने के लिए आपको यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर मेंशन करना है। इसके बाद कंटिन्यू विद मोबाइल नंबर पर क्लिक करना है। जैसे ही आप लॉगिन होंगे आपके सामने कुछ इस तरह का पेज आ जाएगा। इसके बाद आपको जाना है सीधा सेटिंग में।
सेटिंग में आने के बाद आप आएंगे यूज़र प्रोफाइल में, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर अपना नाम, ईमेल एड्रेस और फ़ोन नंबर मेंशन करना है। बाकी अगर आपकी कोई कंपनी है तो आप यहाँ कंपनी डिटेल में आएंगे और यहाँ से आप अपनी कंपनी की पूरी इन्फॉर्मेशन को फिल करेंगे। बाकी अगर आपकी कोई कंपनी नहीं है तो आप इसे छोड़ भी सकते हैं। इसके बाद आप आएंगे बैंक डिटेल में, यहाँ से आप अपने कंपनी या अपने बिजनेस की बैंक डिटेल ऐड कर सकते हैं। इसके बाद Invoice सेटिंग करनी है तो आप यहाँ से Invoice सेटिंग कर सकते हैं, पीओ सेटिंग कर सकते हैं, बारकोड सेटिंग कर सकते हैं, सिग्नेचर की भी सेटिंग कर सकते हैं। तो यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन दिए गए हैं जिनका यूज़ आप इजीली कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों हम जान लेते हैं कि किस तरह हम यहाँ पर सेल Invoice बना सकते हैं। तो सेल Invoice बनाने के लिए आपको जाना है सेल्स में, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर आपके सामने ऑल ट्रांजैक्शन आ जाती है। जितनी भी आपने ट्रांजैक्शन की होगी, जितने भी आपने सेल्स Invoice बनाए होंगे उनकी पूरी लिस्ट आ जाएगी। यहाँ पर आपने टोटल कितनी सेल की है उसका अमाउंट दिखाई देगा, उसमें से कितना पेड अमाउंट है उसका डिटेल आपको यहाँ पर मिल जाता है और कितना अमाउंट पेंडिंग है उसकी डिटेल आपको यहाँ पर मिल जाती है। इसके बाद यहाँ पर आपने जितने भी Invoice बनाए होंगे, अगर आप किसी Invoice को WhatsApp पर शेयर करना चाहते हैं या फिर ईमेल पर शेयर करना चाहते हैं या लिंक शेयर करना चाहते हैं तो यहाँ पर ये तीनों ऑप्शन दिए गए हैं। आप सिंपली यहाँ पर क्लिक करके ईजिली किसी भी Invoice को शेयर कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं कि किस तरह यहाँ सेल Invoice बनाएंगे। तो सेल Invoice बनाने के लिए आपको यहाँ क्रिएट Invoice का ऑप्शन मिल जाता है, आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर जो Invoice नंबर है ये ऑटोमेटिक आ जाता है। बाकी अगर आप यहाँ कोई दूसरा Invoice नंबर मेंशन करना चाहते हैं तो ईजिली मेंशन कर सकते हैं। बाकी आप सेटिंग में जाके Invoice की सेटिंग भी कर सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पर अपने कस्टमर का नाम मेंशन करना है। अगर आपने अपने कस्टमर को पहले से ऐड किया होगा तो आपको सिंपली यहाँ पर अपने कस्टमर का नाम टाइप करना है और जो आपका कस्टमर होगा उसकी लिस्ट यहाँ पर आ जाएगी और आप अपने कस्टमर को इजीली सिलेक्ट कर सकते हैं। बाकी अगर आप कोई नया कस्टमर ऐड करना चाहते हैं तो आप यहीं से अपने नए कस्टमर को ऐड कर सकते हैं। कस्टमर ऐड करने के लिए यहाँ पर एक ऑप्शन दिया गया है ऐड न्यू कस्टमर, आप इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर अपने कस्टमर का नाम मेंशन कर देना है। इसके बाद यहाँ पर अगर आपके पास बाकी की इन्फॉर्मेशन है तो ये आप बाकी की इन्फॉर्मेशन को फिल कर सकते हैं। अगर नहीं है तो आप इसे यहाँ से छोड़ के आप यहाँ ऐड कस्टमर पर क्लिक करेंगे तो चंदन के नाम से यहाँ पर एक और कस्टमर ऐड हो जाएगा। तो फिलहाल मैं यहाँ पर इस कस्टमर को हटा देता हूँ। यहाँ पर हमने आदित्य वर्मा को सेल कर रहे हैं। इसके बाद यहाँ पर Invoice डेट आ जाएगी। तो अगर आप बैक डेट में एंट्री करना चाहते हैं तो बैक डेट में भी कर सकते हैं। आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ से आप प्रीवियस डेट भी चूज़ कर सकते हैं। तो फिलहाल मैं यहाँ से करंट डेट ले लेता हूँ। यहाँ पर ड्यू डेट अगर आप कोई मेंशन करना चाहते हैं तो ड्यू डेट भी मेंशन कर सकते हैं। बाकी ये ड्यू डेट ऑटोमेटिक यहाँ पर आ जाएगी। अगर आप यहाँ पर कोई पीओ नंबर या कोई टेक्स्ट मेंशन करना चाहते हैं, कोई रेफरेंस नंबर वगैरह मेंशन करना चाहते हैं या बिल्टी नंबर मेंशन करना चाहते हैं तो वो सारा कुछ आप यहाँ मेंशन कर सकते हैं।
इसके बाद यहाँ पर आपको अपने प्रोडक्ट ऐड करने हैं, जिनको भी आपने सेल किया है उसे आपको यहाँ पर ऐड करना है। तो जैसे कि मैं यहाँ पर कुछ फ्रूट्स ले लेता हूँ, जैसे कि मैंने यहाँ पर लिखा एप्पल, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फ्रेश पाइनएप्पल के नाम से ये हमारा आइटम आ चुका है। तो हम सिंपली इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर हम कितनी क्वांटिटी सेल कर रहे हैं, यहाँ पर उस क्वांटिटी को हमें मेंशन करना है। इसके बाद ऐड टू बिल पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ ये फ्रेश पाइनएप्पल बिल में ऐड हो जाएगा। इसके बाद दोबारा से यहाँ पर हम कोई फ्रूट ऐड कर लेते हैं, जैसे कि मैंने यहाँ फ्रेश लिखा और यहाँ फ्रेश ऑरेंज आ चुका है, तो हम इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर कितनी क्वांटिटी आप सेल कर रहे हैं उस क्वांटिटी को आप यहाँ मेंशन करेंगे। इसके बाद यहाँ ऐड टू बिल पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर भी ये दोनों आइटम ऐड हो जाएंगे। अगर आप यहाँ पर किसी तरह का डिस्काउंट दे रहे हैं तो आप यहाँ डिस्काउंट को भी मेंशन कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ बाय डिफ़ॉल्ट ट्वेंटी आ रहा है तो हम इसे ज़ीरो कर देते हैं और यहाँ पर भी ट्वेंटी आ रहा है तो हम इसे भी यहाँ से ज़ीरो कर देते हैं। बाकी अगर आप अपने सभी आइटम पे यहाँ पर आपने जितने भी आइटम ऐड किए हैं सभी आइटम पर कोई एक डिस्काउंट देना चाहते हैं, जैसे कि फाइव परसेंट या टेन परसेंट, तो आप उसे यहाँ पर मेंशन करेंगे और यहाँ पर जो डिस्काउंट है ये ऑटोमेटिक ऐड हो जाएगा। बाकी डिस्काउंट हटाना है सभी आइटम पे से तो आप यहाँ से इसे ज़ीरो कर देंगे और यहाँ पर जो डिस्काउंट है ये ज़ीरो हो जाएगा। इसके बाद आप यहाँ से अपना बैंक सिलेक्ट कर सकते हैं जिस भी अकाउंट में आपको अपने पैसे मंगाने हैं। इसके बाद यहाँ पर नोट्स वगैरह आप मेंशन कर सकते हैं, टर्म्स एंड कंडीशन, ये सब कुछ आप मेंशन कर सकते हैं। बाकी सेटिंग में जाके आप इसे इजीली ऐड कर सकते हैं और जब भी आप न्यू बिल क्रिएट करेंगे तो उसमें ये सारी चीज़ें ऑटोमेटिक आती जाएंगी, आपको बार-बार मैनुअली इसे टाइप करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो सेटिंग में जाके आप इसकी इजीली सेटिंग कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों Invoice का टोटल अमाउंट आपको यहाँ पर दिखाई देगा। बाकी अगर किसी कस्टमर ने यहाँ पर पूरी पेमेंट कर दी है तो आप उसे यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर ये सिग्नेचर वगैरह आ जाएगा और अगर आप इस Invoice को प्रिंट और सेव करना चाहते हैं तो आप यहाँ सेव एंड प्रिंट पर क्लिक करेंगे। बाकी अगर आप सिर्फ सेव करना चाहते हैं तो आप यहाँ सेव पर क्लिक करेंगे। तो फिलहाल मैं यहाँ सेव एंड प्रिंट पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर जो हमारा Invoice होगा ये सेव हो जाएगा और प्रिंट भी हो जाएगा। अब प्रिंट होके हमारा Invoice कैसा आएगा, कैसा दिखाई देगा, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो कुछ इस तरह का ये हमारा Invoice बनकर आएगा। आप इसे चाहें तो डाउनलोड कर सकते हैं या प्रिंट कर सकते हैं। डाउनलोड करने के लिए आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, डाउनलोड हो जाएगा। अगर आप प्रिंट करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर क्लिक करके प्रिंट भी कर सकते हैं। होप आपको ये समझ में आ गया होगा। इसके बाद हम यहाँ बैक पर क्लिक करके बाहर आ जाते हैं। यहाँ पर बैक पर क्लिक करेंगे, बाहर आ जाएंगे। इसके बाद दोस्तों अभी जो हमने ट्रांजैक्शन की है छः हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये की, ये ट्रांजैक्शन आपको यहाँ पर दिखाई देगी और यहाँ पर स्टेटस में आपको पेंडिंग दिखाई देगा। अब अगर आपको यहाँ पर कस्टमर से पूरी पेमेंट आ जाती है तो आप चाहें तो यहाँ से रिकॉर्ड पेमेंट पर क्लिक करके पेमेंट रिसीव कर सकते हैं। यहाँ पर जो अमाउंट है ये पूरा अमाउंट आ जाएगा। बाकी आपने पार्शियली अमाउंट रिसीव किया है तो आप यहाँ पर पार्शियल अमाउंट भी मेंशन कर सकते हैं।
अब पेमेंट किसके थ्रू आई है उसकी भी डिटेल आपको यहाँ पर मिल जाती है कि जैसे हमें यूपीआई के थ्रू आई है, कैश के थ्रू आई है, कार्ड से आई है, नेट बैंकिंग, चेक, ईएमआई में आई है, तो आप उसे यहाँ से मेंशन कर सकते हैं। बाकी पेमेंट डेट चेंज करनी है तो आप यहाँ से पेमेंट डेट चेंज कर सकते हैं। इसके बाद आप यहाँ से अपडेट पेमेंट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे अभी जो इसका स्टेटस है वो चेंज हो जाएगा। तो यहाँ पर अभी लिख कर आ चुका है पेड। बाकी अगर आप इसी Invoice को WhatsApp, ईमेल या लिंक के जरिए शेयर करना चाहते हैं तो आप सिंपली यहाँ पर क्लिक करके अपने Invoice को ईजिली शेयर कर सकते हैं। बाकी दोस्तों आपने कई बार देखा होगा जब भी हम किसी मेडिकल स्टोर पर जाते हैं, किसी होटल या रेस्टोरेंट में जाते हैं या फिर किसी मैकडोनल्ड में जाते हैं तो हमें एक छोटा सा बिल मिलता है। तो उस बिल को बोलते हैं पीओएस, पॉइंट ऑफ सेल। तो अगर आपका बिजनेस भी कुछ इस तरह का है, अगर आपका भी छोटा मोटा बिजनेस है और आप पीओएस billing करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको यहाँ पर पीओएस billing का ऑप्शन मिल जाता है। आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पर आपने जितने भी आइटम सेल किए हैं सभी आइटम को आप यहाँ ऐड करेंगे। जैसे कि मैं यहाँ पर फ्रेश ऑरेंज ले लेता हूँ, पहला आइटम हो गया। इसके बाद यहाँ पर क्वांटिटी मेंशन करेंगे, ऐड आइटम पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर हम अपना दूसरा आइटम ले लेंगे और इसे सिलेक्ट करेंगे, क्वांटिटी यहाँ पर मेंशन करेंगे, ऐड आइटम पर क्लिक करेंगे। इसके बाद हम यहाँ पर अपना तीसरा आइटम भी ले लेते हैं। तो यहाँ पर आप मल्टीपल आइटम ले सकते हैं, जितने भी आइटम आपने सेल किए हैं सभी को आप एक ही बार में यहाँ ऐड कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर आप चेकआउट पर क्लिक करेंगे। इसके बाद अगर आप यहाँ कस्टमर का फ़ोन नंबर या उसका नाम मेंशन करना चाहें तो मेंशन कर सकते हैं, बाकी आप इसे छोड़ सकते हैं, इसकी ज़रूरत नहीं है। इसके बाद यहाँ पर मोड ऑफ पेमेंट आ जाता है, तो आप यहाँ से कैश, कार्ड या यूपीआई सिलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद आप यहाँ सेव एंड प्रिंट पर क्लिक कर देंगे तो कुछ इस तरह का ये बिल आप अपने कस्टमर को दे पाएंगे। तो हम एक बार यहाँ सेव एंड प्रिंट पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर ये जो Invoice है ये सेव हो जाएगा और ऑटोमेटिक प्रिंट हो जाएगा। मैं इसे आपको थोड़ा सा जूम करके दिखा देता हूँ कि किस तरह का ये हमारा बिल बनकर आएगा। तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का ये हमारा बिल बनकर आएगा। इसके बाद हम यहाँ से कैंसिल पर क्लिक करके बाहर आ जाते हैं। अब यहाँ पर जो हमने पीओएस billing की है ये भी रिकॉर्ड हो चुकी है। अब उसे देखने के लिए आप जाएंगे सेल्स में, यहाँ पर क्लिक करिए, ओके पर क्लिक कर दीजिए। अब यहाँ ऑल ट्रांजेक्शन में आएंगे तो यहाँ पर आपने जो अभी रिसेंटली billing की होगी वो आपको यहाँ पर दिखाई देगी। बाकी यहाँ पर आपने जितनी भी सेल की है उसमें से कितना अमाउंट पेड हो चुका है उसकी डिटेल देखने के लिए आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। कौन कौन से पेड Invoice हैं ये सारी डिटेल आपको यहाँ पर मिल जाती है। किस किस बिल के अमाउंट पेंडिंग है उसकी डिटेल देखने के लिए आप यहाँ पेंडिंग पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जितने भी पेंडिंग Invoice होंगे जिसका अमाउंट पेंडिंग होगा उसकी डिटेल आपके सामने आ जाएगी। बाकी यहाँ पर कौन-कौन से Invoice कैंसिल कर दिए गए हैं उसकी डिटेल देखने के लिए आप यहाँ कैंसिल पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ से ये कैंसिल Invoice देख सकते हैं। बाकी यहाँ पर अगर सेल रिटर्न हुआ है उसकी डिटेल देखनी है तो आप यहाँ पर क्लिक करके सेल रिटर्न की भी डिटेल देख सकते हैं। बाकी अगर आप यहाँ सेल रिटर्न को रिकॉर्ड करना चाहते हैं तो यहाँ पर रिटर्न का ऑप्शन दिया गया है। आप यहाँ पर क्लिक करके सेल रिटर्न को भी रिकॉर्ड कर सकते हैं। आप यहाँ पर अपने कस्टमर का नाम मेंशन करेंगे और यहाँ पर जो जो आइटम आपके पास वापस आया है उसकी डिटेल आप यहाँ पर मेंशन करेंगे, क्वांटिटी मेंशन करेंगे, तो यहाँ से आप इजीली सेल रिटर्न की भी एंट्री कर सकते हैं। बाकी दोस्तों अगर आप यहाँ परचेस की एंट्री करना चाहते हैं तो परचेस की एंट्री करने के लिए यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है। आप यहाँ पर क्लिक करके इजीली परचेस की एंट्री कर सकते हैं। अगर आपको यहाँ पर कोटेशन बनानी है तो आप यहाँ पर क्लिक करके इजीली अपनी कोटेशन बना सकते हैं। अगर आप यहाँ पर पेमेंट रिकॉर्ड करना चाहें तो आप यहाँ से इजीली पेमेंट रिकॉर्ड कर सकते हैं। बाकी दोस्तों यहाँ पर आपको Inventory का ऑप्शन मिल जाता है, जहाँ से आप अपनी Inventory को इजीली मैनेज कर सकते हैं। आप यहाँ से बल्क में स्टॉक इन क्वांटिटी को अपलोड कर सकते हैं, बल्क में स्टॉक आउट क्वांटिटी को अपलोड कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पर बल्क में स्टॉक इन क्वांटिटी को अपलोड करना चाहते हैं तो इसके लिए आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर ये जो टेम्पलेट है इसे आपको डाउनलोड करना होगा, तो हम सिंपली यहाँ डाउनलोड स्टॉक इन टेम्पलेट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एक्सेल में एक टेम्पलेट फाइल डाउनलोड हो जाएगी। इसे आपको फिल करके यहाँ पर अपलोड करना होगा। तो कुछ इस तरह की ये एक्सेल टेम्पलेट फाइल होगी, आपको इसे फिल करके यहाँ पर अपलोड करना होगा। बल्क में अपलोड करने के लिए आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आप यहाँ पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद आप अपनी फाइल को चूज करेंगे और यहाँ से ओपन पर क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पर जितने भी आइटम की क्वांटिटी आपने यहाँ मेंशन की होगी सभी आइटम यहाँ पर ऐड हो जाएंगे। बाकी अगर आप स्टॉक रिपोर्ट डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप यहाँ डाउनलोड स्टॉक रिपोर्ट पर क्लिक करके इजीली रिपोर्ट को एक्सेल फॉर्मेट में डाउनलोड कर सकते हैं और ये रिपोर्ट कुछ इस तरह की डाउनलोड होकर आएगी। इसके बाद यहाँ अगला ऑप्शन है प्रोडक्ट एंड सर्विसेज का। तो अगर आप यहाँ पर अपने मल्टीपल प्रोडक्ट या मल्टीपल सर्विसेज को ऐड करना चाहते हैं तो आप यहाँ से इजीली बल्क में भी अपलोड कर सकते हैं। और अगर आपको सिंगल आइटम ऐड करना है तो आप यहाँ से ऐड न्यू आइटम पर क्लिक करके अपने सिंगल आइटम को भी ऐड कर सकते हैं। बाकी अगर आप किसी भी आइटम में मॉडिफिकेशन करना चाहते हैं तो आइटम के सामने आपको यहाँ पर एडिट का ऑप्शन मिल जाता है। आप यहाँ पर क्लिक करके किसी भी आइटम की डिटेल को ईजिली एडिट कर सकते हैं। बाकी अगर आप किसी आइटम को डिलीट करना चाहते हैं तो यहाँ पर डिलीट का आइकन आपको मिल जाता है। आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो जो भी आपका आइटम होगा वो डिलीट हो जाएगा। इसके बाद यहाँ अगला ऑप्शन है कस्टमर का। तो जैसे ही आप यहाँ कस्टमर पर क्लिक करेंगे तो आपके जितने भी कस्टमर होंगे उनकी लिस्ट यहाँ पर आ जाएगी। अगर आप किसी कस्टमर की डिटेल मॉडिफाई करना चाहते हैं तो आप यहाँ एडिट पर क्लिक करेंगे। किसी कस्टमर को डिलीट करना चाहते हैं तो आप यहाँ डिलीट आइकन पर क्लिक करके किसी भी कस्टमर को इजीली डिलीट कर सकते हैं। इसके अलावा किसी कस्टमर का क्लोजिंग बैलेंस क्या है उसे आप यहाँ से देख सकते हैं। कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन आप यहाँ से देख सकते हैं। किसी कस्टमर को आप अगर ऐड करना चाहते हैं तो आप यहाँ ऐड कस्टमर पर क्लिक करके यहाँ से किसी कस्टमर को इजीली ऐड कर सकते हैं। बाकी अगर आप यहाँ बल्क में अपने कस्टमर को अपलोड करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको यहाँ पर इसका टेम्पलेट डाउनलोड करना होगा। इसके बाद आप इंपोर्ट पर क्लिक करके अपने मल्टीपल कस्टमर को यहाँ बल्क में अपलोड कर सकते हैं या बल्क में ऐड कर सकते हैं।
इसके बाद यहाँ पर वेंडर का ऑप्शन दिया गया है, आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके जितने भी वेंडर होंगे उन सभी की लिस्ट आ जाएगी। यहाँ पर आपके वेंडर का क्लोजिंग बैलेंस आ जाएगा। किसी नए वेंडर को ऐड करना है तो आप यहाँ ऐड वेंडर पर क्लिक करके अपने नए वेंडर को ऐड कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों अगर आप यहाँ expenses को रिकॉर्ड करना चाहते हैं तो इसके लिए आप जाएंगे expenses में, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपने जितने भी खर्चे किए होंगे उनकी डिटेल आ जाएगी। जैसे कि यहाँ पर रिपेयर एंड मेंटेनेंस पर हमने पाँच हज़ार खर्चा किया तो उसकी डिटेल यहाँ पर दिखाई दे रही है। बाकी अगर आप यहाँ कोई नया खर्चा ऐड करना चाहते हैं तो इसके लिए आप यहाँ क्रिएट एक्सपेंस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर अमाउंट मेंशन करेंगे। इसके बाद यहाँ एक्सपेंस डेट आ जाएगी। इसके बाद यहाँ पर आपको कैटेगरी चूज करनी है कि किस कैटेगरी में आपने यहाँ पर ये सात हज़ार रुपये पे किए हैं। तो यहाँ पर हमने रेंट पे किया है तो हम यहाँ रेंट एक्सपेंस सिलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद पेमेंट टाइप में आ जाएंगे तो पेमेंट किस माध्यम से की है उसे आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ से सिलेक्ट बैंक चूज कर सकते हैं, कोई बैंक सिलेक्ट करना चाहें तो कर सकते हैं। इसके बाद अगर आप यहाँ कोई डिस्क्रिप्शन मेंशन करना चाहें तो डिस्क्रिप्शन भी मेंशन कर सकते हैं। बाकी अगर आप यहाँ पर कोई रिसीप्ट वगैरह ऐड करना चाहें, अटैच करना चाहें तो उसे यहाँ से कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ ऐड एक्सपेंस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे रेंट एक्सपेंस के नाम से सात हज़ार रुपये की एंट्री यहाँ पर रिकॉर्ड हो चुकी है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर एक बहुत ही काम का फंक्शन मिल जाता है एनालिटिक्स का, जिसकी मदद से आप अपने बिजनेस को इजीली एनालाइज कर सकते हैं। जैसे कि हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हमारे पास टोटल कितना बैलेंस है, कैश कितना है, एसबीआई अकाउंट में कितना है, एचडीएफसी में कितना है, तो ये सारा बैलेंस हमें यहाँ ऊपर दिखाई देगा। इसके बाद यहाँ नीचे आएंगे तो यहाँ पर हमने टोटल कितनी सेल की है, टोटल कितनी परचेज की है, टोटल कितने expenses हुए हैं, उसकी रिपोर्ट हम यहाँ से देख सकते हैं। बाकी यहाँ पर ये चार्ट भी हमें दिखाई देता रहेगा। बाकी अगर आप यहाँ से पीरियड चेंज करना चाहें तो पीरियड चेंज करके भी आप अपनी रिपोर्ट को देख सकते हैं। इसके बाद स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपका प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट आ जाएगा। यहाँ पर आपके पास कितनी इनकम है, कितनी आपने परचेजेस की हैं, कितने expenses किए हैं और टोटल आपको कितना प्रॉफिट हुआ है, वो सारी डिटेल आप यहाँ से देख सकते हैं। इसके बाद स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपके टॉप फाइव प्रोडक्ट कौन से हैं उसे आप यहाँ देख सकते हैं। टॉप फाइव कस्टमर आपके कौन से हैं उसे आप यहाँ से देख सकते हैं। इसके बाद आप यहाँ सेगमेंट वाइज सेल देख सकते हैं और यहाँ पर पेमेंट आपके पास किस मोड में ज़्यादा आया है, किस मोड में कम आया है, उसकी रिपोर्ट आप यहाँ चार्ट के थ्रू देख सकते हैं। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ अगला ऑप्शन मिल जाता है रिपोर्ट्स का। रिपोर्ट्स किसी भी बिजनेस की ग्रोथ के लिए एक इम्पॉर्टेंट फैक्टर होता है। रिपोर्ट्स की मदद से हम अपने बिजनेस को ईजिली एनालाइज कर सकते हैं कि हमारे बिजनेस में क्या चल रहा है। तो यहाँ पर आपको बहुत सी टाइप की रिपोर्ट मिल जाती हैं। यहाँ पर जो पहला ऑप्शन है आइटम रिपोर्ट बाय कस्टमर, अगर आप यहाँ पर किसी कस्टमर की रिपोर्ट निकालना चाहते हैं तो आप यहाँ पर अपने उस कस्टमर का नाम मेंशन करेंगे। इसके बाद यहाँ पर उस कस्टमर की रिपोर्ट आ जाएगी। आप इसे एक्सेल फॉर्मेट में डाउनलोड कर सकते हैं।
Swipe की मदद से आप अपना E-Way Bill भी जनरेट कर सकते हैं। आपको सिर्फ एक बार अपना Swipe अकाउंट E-Way Bill के पोर्टल से लिंक करना होगा, उसके बाद आप डायरेक्टली यहीं से अपना E-Way Bill जनरेट कर सकते हैं। आपको E-Way Bill का पोर्टल ओपन करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और जो E-Way Bill आप यहां से तैयार करेंगे वह आपको E-Way Bill के पोर्टल पर भी दिखाई देगा। Swipe की मदद से आप अपना online store भी ओपन कर सकते हैं और अपने कस्टमर से ऑनलाइन ऑर्डर भी ले सकते हैं। online store का डेमो आपको दिखाना चाहूँगा तो कुछ इस तरह का ये हमारा online store रहेगा। कस्टमर यहाँ प्लस माइनस पर क्लिक करके क्वांटिटी को इंक्रीज या डिक्रीज कर सकता है और हमें ऑर्डर दे सकता है। अगर आप Swipe को अपने मोबाइल में यूज़ करना चाहते हैं तो उसका भी लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप उस लिंक पर क्लिक करके Swipe ऐप को अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर सकते हैं। यहाँ पर जो अकाउंट रहेगा वह डेस्कटॉप और मोबाइल ऐप में ऑटोमेटिक सिंक होता रहेगा, यानी डेस्कटॉप और मोबाइल ऐप का डेटा एक दूसरे से लिंक रहेगा। दोस्तों, अगर आप Swipe ऐप में अपने मल्टीपल बिजनेसेस को ऐड करना चाहते हैं, अपने स्टाफ को रोल बेस्ड एक्सेस देना चाहते हैं, GST HSN wise report चाहते हैं, E-Way Bill जनरेट करना चाहते हैं या online store क्रिएट करना चाहते हैं, या फिर आप ऑनलाइन पेमेंट कलेक्ट करना चाहते हैं 100 प्लस पेमेंट मेथड से, जैसे कि UPI, debit card, credit card, net banking, wallet से, तो इसके लिए आप Swipe ऐप का प्रीमियम प्लान ले सकते हैं जो कि स्टार्ट हो रहा है बारह सौ निन्यानवे रुपये में एक साल के लिए। बाकी Swipe ऐप को आप फ्री में तो यूज़ कर ही सकते हैं, तो मैं सजेस्ट करूंगा आप एक बार इस ऐप को फ्री में ट्राई करके देखिए। अगर ये ऐप आपके लिए बेनिफिशियल साबित होता है तो आप इनका प्रीमियम प्लान भी ले सकते हैं। तो आज ही डाउनलोड करें Swipe ऐप को, लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।